हेलो भाई, welcome back to the UFC DOST YouTube channel. आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं आप सबका सबसे इंटरेस्टिंग और सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला सवाल, anshul jubli की अगली fight कब होने वाली है ufc में, ufc में उनका डेब्यू कब होगा, हमें बताएं। फाइनली उसका आंसर आ चुका है और आप सबको पूरी तरीके से एक्सप्लेन करूंगा कि उनकी fight किसके साथ होने वाली है, क्या वो इस fight को जीत सकते हैं, कौन है उनका अपोनेंट, कब होगी fight, कहां पर होगी fight, सब कुछ आपको एक्सप्लेन करूंगा। लेकिन उससे पहले आप सब वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ufc का ऐसा ही कंटेंट हिंदी में एंजॉय करने के लिए। तो भाई anshul jubli अपनी ufc के अंदर फर्स्ट fight लड़ने वाले हैं ufc 294 के इवेंट में, जो कि अबू धाबी में होने वाला है इस साल अक्टूबर 21 को। और उनकी fight का टाइमिंग होगा रात के 11 बजे के अराउंड। और ये fight आप देख सकते हो सोनी लिव, जियो टीवी जैसे ऐप्स पे भी, सोनी टेन टू के चैनल पे लाइव स्ट्रीम भी कर सकते हो इस fight को। fight की डेट और टाइमिंग्स तो मैंने आपको बता दी। अब बात करते हैं कि यहाँ पर fight में अपोनेंट कौन होने वाला है anshul jubli का। तो anshul jubli का यहाँ पर अपोनेंट होने वाला है ufc के ही लाइट वेट डिवीजन का फाइटर Mike Breeden, जो कि डेना वाइट कंटेंडर सीरीज के थ्रू ufc के अंदर आया था और उसकी fight होने वाली है anshul jubli के साथ ufc 294। भाई कुछ भी और आगे बढ़ने से पहले मैं पर्सनली ये बताना चाहता हूँ कि ये fight का एनालिसिस करने में और anshul jubli के ऊपर वीडियो बनाने में पर्सनली मुझे काफी ज्यादा मजा आ रहा है और काफी प्राउड भी फील हो रहा है कि भाई वो पर्सनली कितने भी फॉरेन वाले फाइटर्स के बारे में वीडियोस बना लो, बट एक बार को लगता है कि काश कोई इंडिया से भी फाइटर fight करता, उसके ऊपर भी एनालिसिस करने को मिलता। तो भाई इस चीज की अलग से मेरे को बहुत ज्यादा खुशी है कि एक इंडियन फाइटर ufc के अंदर fight करने वाला है और हमको एक इंडियन फाइटर को चीयर करने का मौका मिलने वाला है। तो भाइयों अब बात करते हैं यहाँ पर fight की, Anshul Jubli versus Mike Breeden. तो देखिए इसके ऊपर एक डिटेल्ड एनालिसिस वीडियो तो मैं आप सबको बाद में बना के दिखाऊंगा जब और भी डिटेल्स निकल के आएंगी दोनों के fight कैंप्स के बारे में, लेकिन अभी मैं अपने अर्ली थॉट्स बताता हूँ। ऑब्वियसली भाइयों यहाँ पर fight अनाउंस हुई है, एक इंडियन फाइटर fight कर रहा है, तो आप सबके दिमाग में भी ये क्वेश्चन जरूर आएगा कि क्या anshul jubli इस fight को जीत सकते हैं, क्या ये एक विनेबल fight है। तो पर्सनली भाइयों मैंने आप सबका भी ओपिनियन देखा है इस बारे में, आप सबके भी कमेंट्स पढ़े, तो बहुत सारे लोग यहाँ पर मैं देख रहा हूँ अंडर एस्टिमेट कर रहे हैं Mike Breeden को। वो कह रहे हैं ये एक अनरैंक्ड फाइटर है और उसको उसके रिकॉर्ड से जज कर रहे हैं। Mike Breeden का ufc के अंदर रिकॉर्ड है 10 विक्ट्रीज और 6 लॉसेस, तो 6 लॉसेस से बहुत ज्यादा जज करा जा रहा है या Mike Breeden को, और कहा जा रहा है कि ये एक अनरैंक्ड फाइटर है और बहुत ही ईजी fight होने वाली है ये anshul jubli के लिए। तो पर्सनली देखिए मैं पर्सनली चाहूंगा कि anshul jubli पूरी तरीके से आउटक्लास कर दे और एक बहुत ही डोमिनेंट विक्ट्री निकाले, बट हम पहले से किसी भी अपोनेंट को अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते और anshul jubli भी उसको अंडर एस्टिमेट बिल्कुल नहीं करने वाले हैं Mike Breeden को। साथ ही साथ यहाँ पर ये जो रीजनिंग दी जा रही है कि अनरैंक्ड फाइटर है और इतने सारे लॉसेज हैं, तो इसके यहाँ पर जो फैक्ट्स हैं वो बहुत ही अलग है। Mike Breeden को ufc ने यहाँ पर साइन करा था तब उसका रिकॉर्ड 10 विक्ट्रीज और 2 लॉसेज था। उसके बाद उसने डेना वाइट कंटेंडर सीरीज में एक fight करी और 3 फाइट्स ufc के अंदर करी और तीनों फाइट्स वो ufc के अंदर हार गया। तो आप समझ सकते हो ufc का लेवल कितना हाई है।
आप एक अच्छे रिकॉर्ड को भी बहुत जल्दी लूज कर सकते हो, अपना अच्छा रिकॉर्ड भी आपका खराब हो सकता है। और मैं भाई वो पर्सनली किसी भी फाइटर को रैंकिंग के बेसिस पे या उसके लॉसेस के बेसिस पे जज नहीं करता हूँ। मैं पर्सनली बिलीव करता हूँ कि सिंगल डिजिट लॉसेज हैं आपके तो वो आपको बहुत ज्यादा खराब फाइटर नहीं हो। और भाई यहाँ पर रैंकिंग्स का भी कुछ मतलब नहीं होता ufc के अंदर। ufc के अनरैंक्ड फाइटर्स भी बहुत ज्यादा high level high calibre fighters होते हैं और अनरैंक्ड में आपको कब कौन मिल जाएगा आपको कोई भरोसा नहीं होता है। इसी के साथ एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी आपको सुनाना चाहूंगा। तो anshul jubli ufc के अंदर फर्स्ट फाइटर नहीं है जो इंडिया से fight करने वाले हैं। इससे पहले 2017 में भरत खंडारे ने भी ufc के अंदर fight कर रखी है और इनफैक्ट ऑफिशियल ufc की fight कर रखी है उन्होंने ऑक्टागन के अंदर, और वो भी ufc के एक बहुत ही बड़े कंटेंडर के साथ। जी हाँ, भरत खंडारे ने यहाँ पर fight कर रखी है सॉन्ग याडोंग के साथ ufc के बैंटम वेट डिवीजन में नवंबर 2017 को। तो भाई मुझे याद है मैं उस टाइम पे नाइन्थ क्लास में हुआ करता था और उस टाइम पे भी बहुत ज़्यादा हाइप थी भरत खंडारे के भी बहुत सारे एड्स आते थे टीवी पे, वो first UFC fighter, first Indian UFC fighter होने वाले थे और उनकी fight होने वाली थी और fight में काफ़ी ज़्यादा हाइप भी था, मैं भी काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टेड था उस टाइम पे भी। लेकिन भाई वो भरत खंडारे की कैरियर का हमको पता ही है कि उन्होंने जब सॉन्ग याडोंग से fight करी तो ऑब्वियसली उन्होंने फर्स्ट राउंड में उस fight को हार लिया था। उस टाइम पे सॉन्ग याडोंग भी एक अनरैंक्ड ufc फाइटर था, लेकिन आज के टाइम पे सॉन्ग याडोंग को आप देख सकते हो वो एक बैंटम वेट डिवीजन का किलर है और one of the best fighters है बैंटम वेट डिवीजन में और शायद आगे आने वाले टाइम पे चैंपियन भी बन सकता है। भरत खंडारे के लिए काइंड ऑफ बैड लक ही था कि फर्स्ट ufc fight के अंदर ही उनको सॉन्ग याडोंग के साथ fight करने को मिल गई और उसके कारण वो फर्स्ट राउंड में हार गए। भाई मैं यहाँ पर ये नहीं कह रहा है कि Mike Breeden भी यहाँ पर सॉन्ग याडोंग है और सॉन्ग याडोंग जैसा ही फाइटर निकल के आएगा, बट मैं ये चीज आप सबको बताता हूँ, अनरैंक्ड डिवीजन के फाइटर्स पर्सनली मुझे लगता है कि ज्यादा खतरनाक होते हैं as opponent as compare to ranked fighters. इसका मैं रीजन ये देता हूँ, अनरैंक्ड अपोनेंट में आपको पता नहीं है कि आपका अपोनेंट का एक्चुअल कैपेबिलिटीज कितना है, वो आगे जाने वाले में अच्छा फाइटर बनने वाला है या कोई गेट कीपर है। लेकिन रैंक्ड अपोनेंट का हमको पता है कि हाँ इसकी ये स्ट्रेंथ है, इसकी ये वीकनेस है, इसने इतने फाइट्स करी है, उसके बारे में काफी डेटा अवेलेबल होता है। बट भाई वो निचली रैंकिंग्स में अनरैंक्ड में जो हंग्री डॉग्स होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं और वहां पर fight करना बहुत ही मुश्किल होता है। एक और चीज है भाई, मोस्टली जो ufc के अंदर चैंपियंस बनते हैं वो कभी ना कभी अनरैंक्ड होते हैं, तो अनरैंक्ड डिवीजन होता है वो बहुत ही ज्यादा वोलेटाइल और बहुत ही ज्यादा खतरनाक होता है। मेरे को तो पर्सनली ऐसा ही लगता है। बाकी भाई मुझे anshul jubli की भी कैपेबिलिटीज पे बिल्कुल भी डाउट नहीं है। पर्सनली जब मैंने उनको रोड टू ufc के टूर्नामेंट में पूरा देखा है तो उनका मैं बहुत बड़ा फैन हो गया हूं। और ये इस चीज़ से है कि वो किस तरीके से अपने आप को कैरी करते हैं, उनका fight एटीट्यूड कितना बढ़िया है, जिस हिसाब का टेम्परामेंट लगता है वो डेफिनेटली एक चैंपियनशिप मेंटालिटी दर्शाती है anshul jubli. आप में से अगर किसी ने भी road to UFC tournament follow करा होगा तो आप सबको पता है कि जब फाइनल्स में anshul jubli पहुंचे थे तो उनका अपोनेंट था जैका सारगी, वो काफी सारे नॉकआउट्स निकाल के निकल के आ रहा था और उसके पीछे बहुत सारी हाइप थी। सारे जो इंडोनेशियन फैंस थे वो काफी ज्यादा ट्रोल कर रहे थे। इनफैक्ट anshul jubli को कोई भी चांस नहीं दिया जा रहा था। ऑब्वियसली इंडिया में MMA कम्युनिटी उतनी बड़ी थी नहीं। anshul jubli को कहा जा रहा था कि वो भी नॉकआउट हो जाएंगे, जेका सारगी ने उसी टूर्नामेंट के अंदर पवन मान को भी नॉकआउट कर दिया था। तो कहा जा रहा था कि जेका सारगी anshul jubli को भी नॉकआउट कर देगा वगैरह वगैरह। तो anshul jubli ने अपने आप को काफ़ी अच्छा हैंडल करा, काफ़ी अच्छी तरीके से प्रेशर को हैंडल करा और वहां पर एक बहुत ही डोमिनेंट विक्ट्री निकाली ऑक्टागन के अंदर, जो पर्सनली सेटिस्फाइंग भी बहुत ज़्यादा थी और अपने हेटर्स को ऐसा जवाब दिया था ऑक्टागन के परफॉर्मेंस से, जो कि भाई वो पर्सनली बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार था। और आगे जाने वाले टाइम में अगर anshul jubli फेमस होते हैं, सक्सेसफुल होते हैं, तो उनकी ये स्टोरी बहुत ज़्यादा बताई जाएगी। और भाई वो anshul jubli की यहाँ पर सिर्फ हाइप ही नहीं है, उनके पास उनका रेज्यूमे भी बहुत ही तगड़ा है इस लेवल के हिसाब से। काफ़ी सारे उन्होंने फाइट्स कर रखी है, उनकी एमेच्योर रिकॉर्ड में भी वो अनडिफीटेड रहे, अभी तक वो अनडिफीटेड है और I hope आगे भी अनडिफीटेड ही रहेंगे। तो रोड टू ufc जैसा टफ फाइटर जिसमें इतने सारे फाइटर्स आते हैं चाइना, साउथ कोरिया वगैरह से, उन सबको हराना, उस टूर्नामेंट को जीतना एक अपने में ही बहुत ही बड़ी बात है। भाई डेफिनेटली अगर फर्स्ट लुक से देखा जाए तो anshul jubli को ये fight Mike Breeden के अगेंस्ट ईजिली जीत जानी चाहिए। अब इनका फाइटिंग स्टाइल कैसा है, Mike Breeden का फाइटिंग स्टाइल कैसा है, वो किस, क्या उनकी वीकनेसेस है, क्या उनके स्ट्रेंथ है, सब कुछ मैं एनालाइज करके कुछ दिनों में एक दूसरा वीडियो बनाने वाला हूं, तो उसके लिए भी आप सब स्टे ट्यून्ड जरूर रहिए। लेकिन भाई आप सबका जो भी ओपिनियन होगा इस fight के बारे में नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया होगा तो इसको लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलता हूं आप सबको नेक्स्ट वीडियो में अगले अपडेट के साथ। Bye bye.